एक्सरसाइज 6.4 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, triangle ABC is similar to triangle DEF and their areas are respectively 64 centimetre square and 121 centimetre square. ठीक है, दो ट्रायंगल हैं एबीसी और डीएफ जो क्या है सिमिलर है, साथ साथ उनका एरिया, ट्रायंगल एबीसी का एरिया 64 सेंटीमीटर स्क्वायर है, ट्रायंगल डीएफ का एरिया 121 सेंटीमीटर स्क्वायर है। ईएफ की वैल्यू, ईएफ की वैल्यू 15.4 सेंटीमीटर दे रखी है, आपको बीसी की वैल्यू फाइंड आउट करने को कह रहा है। तो जो गिवन है पहले उसे लिख लेते हैं, area of triangle ABC is equal to 64 centimetre square. Also area of triangle DEF is equal to 121 centimetre square. ठीक है, ये आपको गिवन है ऑलरेडी। हमको क्या कह रहा है, हमसे कह रहा है बीसी की लेंथ फाइंड करनी है, बीसी की वैल्यू कितनी होगी। ठीक है, तो हम ऑलरेडी जानते हैं एरिया ऑफ ट्रायंगल, अगर दो ट्रायंगल क्या है आपस में सिमिलर हैं, दो ट्रायंगल अगर आपस में सिमिलर हैं तो उन दोनों ट्रायंगल के एरिया का रेशियो क्या होता है, उनकी जो करस्पॉन्डिंग साइड है उनके रेशियो के स्क्वायर के इक्वल होता है। ठीक है, तो एरिया ऑफ ट्रायंगल, तो उस सिचुएशन से, क्योंकि ये दोनों area of sorry triangle ABC और ट्रायंगल डीएफ आपस में क्या है सिमिलर हैं, तो इनका area, area of triangle ABC और एरिया ऑफ ट्रायंगल डीएफ का रेशियो किसके इक्वल होगा, इनकी करस्पॉन्डिंग साइड के रेशियो के स्क्वायर के इक्वल होगा। उसके अकॉर्डिंग हम ऐसा लिख सकते हैं, तो वैल्यू पुट कर लेते हैं। एरिया ऑफ ट्रायंगल एबीसी की वैल्यू है 64 और यहाँ इसकी वैल्यू है 121, और बीसी की वैल्यू मैं फाइंड आउट करने की कोशिश कर रहा हूँ। यहाँ जो स्क्वायर होगा वो दोनों में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, तो बीसी का स्क्वायर अलग कर देते हैं और एफ ई, ई एफ की वैल्यू कितनी रखी है 15.4, 15.4। ठीक है, इसका भी क्या हो जाएगा स्क्वायर हो जाएगा, ये जो होल स्क्वायर है वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, ऊपर बीसी में चले जाएगा, नीचे एफ ई में चले जाएगा, ई एफ में। तो इसकी वैल्यू थी 15.4, तो उसका हो जाएगा स्क्वायर। तो B C square equal to हो जाएगा, इस टर्म को उधर भेज दो। ठीक है, या फिर इसको सही तरीके से लिखें तो B C square is equal to already 64 upon कितना था 121, ये उधर जाके मल्टीप्लाई हो गया, यानी इनके साथ ये हो जाएगा 15.4 मल्टीप्लिकेशन में। ठीक है, ऐसा कुछ। अब दोनों तरफ क्या दिख रहा है मुझे, यहाँ बीसी का स्क्वायर दिख रहा है, लेकिन मुझे ढूंढना क्या है, बीसी ढूंढना है। दोनों तरफ क्या कर देता हूं मैं, अनरूट कर सकता हूं। अनरूट करने में ये बन जाएगा बीसी और यहाँ क्या हो जाएगा? 64 का अंडर करोगे तो कितना हो जाएगा? एट एट जा सिक्सटी फोर होता है तो अंडर की वजह से 64 का अंडर कन्वर्ट हो जाएगा एट में और 121 किसका अंडर होता है? 11 का तो ये बन जाएगा 11 और इसका स्क्वायर भी कैंसिल आउट होके ये बन जाएगा 15 पॉइंट सिर्फ़ फोर बच जाएगा। ठीक है? इसको कैलकुलेट कर लेते हैं, हमारा जो रिज़ल्ट है फाइनल रिज़ल्ट वो आ जाएगा। तो यहाँ से हम बीसी की वैल्यू लिख सकते हैं। तो बीसी की वैल्यू लिखेंगे, अगर 11 से मैं इसको डिवाइड करूँ 11 वन जा 11 इसको अगर मैं डिवाइड थोड़ी देर के लिए पॉइंट को भूल जाऊँ कि पॉइंट है तो 11 वन जा 11 वन जा 11 कितना बचेगा? फोर यानी 44 हो जाएगा। 11 फोर जा 44 लेकिन ये रिज़ल्ट क्या हो जाएगा? 1.4 तो मुझे 1.4 को किससे मल्टीप्लाई करना है? 8 से, यानी यहाँ पे आ जाएगा 8 मल्टीप्लाई बाई 1.4 तो इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं, रिज़ल्ट हमारा आएगा। यहाँ से मैं लिख सकता हूँ B C is equal to fourteen eight जा कितना होता है? वन हंड्रेड ट्वेल्व तो ये हो जाएगा इलेवन पॉइंट टू सेंटीमीटर। तो ये है हमारा फाइनल आंसर। बी सी की जो वैल्यू होगी वो होगी इलेवन पॉइंट टू सेंटीमीटर। उम्मीद करता हूँ आपको ये एक्सप्लेनेशन पसंद आया होगा और समझ भी आया होगा। Thank you and have a nice day.